आज हम बनाएंगे लाली पॉप चिकन लॉली पॉप ते एक किलो चिकन है अब इसमें मसाला क्या पढ़ेगा वह हम आपको बताते हैं यह दही नैदा धनिया कि धनिया पति हरी मिर्ची अद्रक लशन निंगू लाल मिर्ची नमक कश्मिरी ळाल मिर्ची पॉडर जीरा पॉडर हल्दी और फूड कलर आजि था हिसी दे तंदूरी मसाला ड्मेश हो भी हम बाली बड़ी बड़ी बदभी बतेली में डालना तक भी मिलाने मेंचर रहेगा पानी पूरा निचोड लिए पानी बिल्किल भी नहीं है आज से पीज कटा की लाइद पूरा है अधर मसाले जाएंगे पाडर मसाले चिकन तंदूरी मसाला दानी इसको निचोड़ के अची जालेंगे पूरा नहीं डालेंगे इसको चार से पांच चम्मज डालेंगे पांच चम्मज टालेंगे बाद में देखेंगे तो फिर लगेगा तो डालेंगे अरेंज कलर है अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे बढ़निया से मिक्स करेंगे इसको एक गोटी में अच्छे से लग जाए अब इसको या तो फिरीज में रखो या साइड में इसको आधी घंटे के लिए अब व्रीज में से नि iş cannot iki that अब हम उसको इधर साइड में रखते हैं जब तक गइस चालु करके तेल रखते हैं गरभ वनिक्स करेंगे अब युँभ हम दो तेल करें बोलता ज़्यादा रहें तेल को में एक दम फास्ट गयास पर रखें हूं जब तक हम उसको mix कर लीते हैं अभी इसको एक बार और अच्छे से पूरा मिला लेते हैं उपरनेचे अब यह से पिल मिक्स करके जब तक तक तेल भी हमारा गरम हो जाएगा तो आप इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे जब तक देखते हैं हमारा तेल गराम हुआ कि नहीं इस को डाल बड़ा से ट्राइ करते हैं कि तेल गराम हुआ तो हां मेडियम हो गया है तो आप इसमें गार करके डालेंगे घष थोड़ा शिलो करेंगे अब इसको अच्छे से कोट करके बढ़ियां से फिर एक एक करके डालेंगे गैस मेडियम पर रखना चिकन भी गलना चाहिए चार पी डालोंगी करा ही छोटी है मेरी अब एक तरफ हलका हो गया है तो अब इसको वापिस पलट देंगे अलट पलट के अच्छे से पकाना है मेडियम गैस पर ताकि चिकन अच्छे से गल जाए वीज बीज में इसको इसको गुमाते रहना ताकि नीचे पकड़ेना जो उपर से हो जाए नीचे से उसको पलट भी देना अलट पलट के अच्छे से पकाना है अब यह अच्छे से फ्र छार लालि पॉफ हमारी बनके तयार हो गई हैं अब एक एक करके फिर वापिस डालेंगे तो फिर वाफिश चारपिश डाल दे हूँ कराही हमारी चोटी है अगर बड़ी रहती तो एक साथ चल्दी से हो जाता एक लिए चिकन है तो टाइम लगेगा चिकन लागली पॉप बनके तयार हो गया है बिल्किन मार्केट की तरह है बाहर से लाने से अच्छा घर पे बना के अजोए करो और बहुत ही टेस्टी बहुत ही लाजवाब बना है अब बहुत दिखने में भी अच्छा खाने में बहुत टेस्टी है अग बना और पुरे फामिली के साथ इंजोए करो अल्ला हफिस दौा में याद रखना लाइक और सब्सक्राइब करके जाओ